दरबार की जय, बोल सियापत रामचंद्र की जय। यह विचार नहीं करऊं हट, झूठ सनेहु बढ़ाए रामा, झूठ सनेहु बढ़ाए। मान मातु कर नाथ वले, सुरत विसर्जन जाय। सियापत रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. यह सोचकर झूठा स्नेह बढ़ाकर मैं हट नहीं करती, मैं बलैया लेती हूं। माता का नाता मानकर मेरी सुध भूल न जाना। तो देव पितर सब तुम गोसाई, राखूं पलक नयन की नाई। अवध आम्बो प्रिय परिजन मीना, तुम करुणा कर धर्म धुरीना। हे गोसाई, सब देव और पितर तुम्हारी वैसे ही रक्षा करें जैसे पलकें आंखों की रक्षा करती है। तुम्हारे वनवास की अवधि चौदह वर्ष जल है। प्रियजन और कुटुंबी मछली हैं। तुम दया की खान, धर्म की धुरी को धारण करने वाले हो। तो अस विचारे सोए करहूं उपाई, सब जियत जेहि बेटे हुआई। जासु सुखे न बनहि बल जाऊं, करे अनाथ जन परिजन गाऊं। ऐसा विचार कर वही उपाय करना जिसमें सबके जीते जी तुम आन मिलो। मैं बलिहारी जाती हूं, तुम सेवकों, परिवार वालों और नगर भर को अनाथ करके सुखपूर्वक वन को जाओ। तो सब कर आजो सुकृत फल बीता, भयं कराल कालो विपरीता। चौवेद बिलपे चरण लपटानी, परम अभागिने आपो ही जानी। आज सबके गुणों का फल पूरा हो गया, कठिन काल हमारे विपरीत हो गया। इस प्रकार बहुत विलाप करके और अपने को परम अभागिनी जानकर माता श्री रामचंद्र जी के चरणों में लिपट गई। दारुण दोष दाहो और व्यापा, वरन न जाए बेलाप कलापा। राम उठाए माता उर लाई, कहि मृदु बचन बहोरे समुझाई। हृदय में भयानक दुस्सह संताप छा गया। उस समय के बहुविध विलाप का वर्णन नहीं किया जा सकता। श्री रामचंद्र जी ने माता को उठाकर हृदय से लगा लिया और फिर कोमल वचन कहकर उन्हें समझाया कि समाचार ते समय सुने सीय उठी अकुलाए, रामा सीय उठी अकुलाए। जाए सासु पद कमल जुग बंद बैठ सिर नाय, सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. उसी समय समाचार सुनकर सीता जी अकुला उठी और सास के पास जाकर उनके दोनों चरण कमलों की वंदना कर शीश नीचा करके बैठ गई। <clears throat> दीन आशीष सास मृदुवानी, अति सुकुमार देख अकुलानी। बैठे नमित मुख सोचत सीता, रूप रास पति प्रेम पुनीता। सास ने कोमल वाणी से आशीर्वाद दिया। वे सीता जी को अत्यंत सुकुमारी देखकर व्याकुल उठी। रूप की राशि और पति के साथ पवित्र प्रेम करने वाली सीता जी नीचा मुख किए बैठी सोच रही हैं कि चलन चाहत बन जीवन नाथू, के ही सुकृति सन होए साथू। की तनु प्राण के केवल प्राणा, विधि कर तब कछु जाए न जाना। जीवन नाथ प्राणनाथ वन को चलना चाहते हैं, देखें किस पुण्यवान से उनका साथ होगा। शरीर और प्राण दोनों साथ जाएंगे या केवल प्राण ही से इनका साथ होगा। विधाता की करनी कुछ जानी नहीं जाती। तो चारों चरण नख लेखत धरनी, नूपुर मुकर मधुर कवि वरनी। मनहु प्रेम वस बिनती करई, हम ही सीय पद जन परिहरई। सीता जी अपने सुंदर चरणों के नखों से धरती को रेत रही हैं। ऐसा करते समय नूपुरों का जो मधुर शब्द हो रहा है, कवि उसका इस प्रकार वर्णन करते हैं कि मानो प्रेम के बस होकर नूपुर यह विनती कर रहे हैं कि सीता जी के चरण कभी हमारा त्याग न करे।
तो मंजो बिलोचन मोच तिवारी, बोली देख राम मैं तारी। तात सुनो सियत सुकुमारी, सास ससुर परिजन प्यारी। सीता जी सुंदर नेत्रों से जल बहा रही है। उनकी ये दशा देखकर श्री रामचंद्र जी की माता कौशल्या जी बोली है, तात सुनो, सीता अत्यंत ही सुकुमारी है तथा सास ससुर और कुटुंब भी सभी को प्यारी है। तो पिता जनक भोपाल मने ससुर बान कुलवान, राम ससुर बान कुलवान, पति रवि कुल कैरव विपिने विदुगुण रूप निदान, सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. इनके पिता जनक जी राजाओं के शिरोमणि हैं, ससुर सूर्यकुल के सूर्य हैं और पति सूर्य कुल रूपी कुमुद वन को खिलाने वाले चंद्रमा तथा गुण और रूप के भंडार हैं। तो मैं पुण्य पुत्र वधु प्रिय पाई, रूप रास गुणशील सुहाई। नयन पुतारे करे प्रीते बढ़ाई, राखे प्राण जाने के ला। फिर मैंने रूप की राशि सुंदर गुण और शीलवाणी प्यारी पुत्र वधु पाई है। मैंने इस जानकी को आंखों की पुतली बनाकर इससे प्रेम बढ़ाया है और अपने प्राण इसमें लगा रखे हैं। तो कला पवेले जे में बाहो वेदे लाली, सींच सनेह सलिल प्रतिपाली। फूलत फलत भयहु विधिवामा, जान न जाए काह परिणाम। इन्हें कल्पलता के समान मैंने बहुत तरह से बड़े लाड़ चाव के साथ स्नेह रूपी जल से सींच कर पाला है। अब इस लता के फूलने फलने के समय विधाता वाम हो गए, कुछ जाना नहीं जाता कि इसका क्या परिणाम होगा। तो पलंग पीठे तजे गोदही डोरा, सियन दीन पगो अवन कठोरा। जियन मूरे जे में जोगवत दीप बात नहीं टारन कर।
सीता जी ने पर्यंक पृष्ठ पलंग के ऊपर गोद और हिंडोले को छोड़कर कठोर पृथ्वी पर कभी पैर नहीं रखा। मैं सदा संजीवनी जड़ी के समान सावधानी से इनकी रखवाली करती रही हूं। कभी दीपक की बत्ती हटाने को भी नहीं कहती। तो सोए सी अचला ना चाहते बन साथा, आय सुखा होए रघुनाथा। चंदा किराना रस रस का चकोरी, रवि रोक नयन सकहे के में जोरी। वही सीता अब तुम्हारे साथ बन जाना चाहती है। हे रघुनाथ, उसे क्या आज्ञा होती है? चंद्रमा की किरणों का रस अमृत चाहने वाली चकोरी सूर्य की ओर आंख किस तरह मिला सकती है? तो करे के हरिण से चर चरहे दोस्त जंतु बन भूर, रामा दोस्त जंतु बन भूर, विश्वाट काऊ के सोह सुत सुभग सजीवन मोर, सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. हाथी, सिंह, राक्षस आदि अनेक दुष्ट जीव जंतु वन में विचरते रहते हैं। हे पुत्र, क्या विष की वाटिका में सुंदर संजीवनी बूटी शोभा पा सकती है? तो वन है तकोल के रात के सोरी, रची विरंचे विषय सुख वोरी। पान क्रमे जे में कठिन सुभाऊ, तिनन कले सुन कानन काओ। वन के लिए तो ब्रह्मा जी ने विषय सुख को न जानने वाली कोल और भीलों की लड़कियों को रचा है, जिनका पत्थर के कीड़े जैसा कठोर स्वभाव है, उन्हें वन में कभी क्लेश नहीं होता। तो कई तापसती कानन जोगु, जिन तप हे तो तजा सब भोगु। सियावन बसहे तात के वाती, चित्र लिखित कवि देख डराती। अथवा तपस्वियों की स्त्रियां वन में रहने योग्य हैं, जिन्होंने तपस्या के लिए सब भोग तज दिए। हे पुत्र, जो तस्वीर के बंदर को देखकर डर जाती है, वे सीता वन में किस तरह रह सकेगी? तो सोर सार शोभा बन जबन चारी, डावर जोगो के हंस कुमारी। अस विचारे जस आय सोई, मैं सिख दे जानकी सोई। देव सरोवरों के कमल वन में विचरण करने वाली हंसनी क्या गड़ैयों तलैयों में रहने के योग्य है? ऐसा विचार कर जैसी तुम्हारी आज्ञा हो, मैं जानकी को वैसी ही शिक्षा दूं। तो सौसी अभावा न करें कह अम्बा, मोहि कहो बहुत विलंबा। सोने रघुवीर मातो प्रिय वाणी, शील स्नेह सुधा जनुसानी। माता कहती हैं, यदि सीता घर में रहे तो मुझको बहुत सहारा हो जाए। श्री रामचंद्र जी ने माता की प्रिय वाणी सुनकर, जो मानो शील और स्नेह रूपी अमृत से सनी हुई थी, कहे प्रिय वचन विवेकमय कीन मातो परितोष, राम कीन मातो परितोष, लगे प्रबोधन जान के प्रगट विपिन गुण। सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. विवेकमय प्रिय वचन कहकर माता को संतुष्ट किया, फिर बन के गुण दोष प्रकट करके वे जानकी जी को समझाने लगे कि मातो समीप कहत सकुचाई, बोले समो समुझे मन माई। राजकुमार से खावनु सुनाहूँ, आन भांति जिय जाने कछु गुण। माता के सामने सीता जी से कुछ कहने में सुख चाहते हैं, पर मन में यह समझकर कि यह समय ऐसा ही है, वे बोले कि हे राजकुमारी, मेरी सिखावन सुनो, मन में कुछ दूसरी तरह न समझ लेना। तो आपन मोरनी कजऊं चाहूं, बचन हमार माने ग्रह आयस मोर सासु सेवकाई, सब विधि मैंने भवन लाई। जो अपना और मेरा भला चाहती हो तो मेरा वचन मानकर घर रहो। हे भामिनी, मेरी आज्ञा का पालन होगा, सास की सेवा बन पड़ेगी, घर में रहने में सभी प्रकार से भलाई है। तो यही ते आधे का धर्म नहीं दूजा, सादर सासु ससुर पद पूजा। जब जब मात कर सोदे मोरी, होई प्रेम बेकल मति मोरी। आदर पूर्वक सास ससुर के चरणों की पूजा सेवा करने से बढ़कर दूसरा कोई धर्म नहीं है। जब जब माता मुझे याद करेगी और प्रेम से व्याकुल होने के कारण उसकी बुद्धि भोली हो जाएगी, वे अपने आप को भूल जाएगी। तो तावा तावा तो मां कहें कथा पुरानी, सुंदर समुझाए हूँ मृदुवाणी। कहूँ सुभाए सपत सत मोही, सुमुखि मातो हित राखूं तोही। हे सुंदरी, तब तब तुम कोमल वाणी से पुरानी कथाएं कह के कर इन्हें समझाना। हे सुमुखी, मुझे सैकड़ों सौगंध हैं, मैं स्वभाव से ही कहता हूं कि मैं तुम्हें केवल माता के लिए ही घर पर रखता हूं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं और कमेंट बॉक्स में जय Siyaram लिखें। बोलो जय Siyaram.